तो हेलो एन वेलकम दोस्तो मेरा नाम है इम्मोटल और आप लोग देख रहे हो शिंचन एक्ष्टी दोस्तो मैं तो आप लोगों को याद होंगा ही नहीं अरे भाई लोग थोड़ा तो याद करनी की कोशिश करो अरे मैं वही हूँ जो शिंचन बनता था और इम्मोटल भाईया याद आया चलो यार अब मैं चलता हूँ यार यहाँ पर तो कोई मेरे को याद ही नहीं रखा है चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो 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 हरे यार मैं कहीं नहीं जा रहा मेरे को पता यार मैं मजा करा था थोड़ा सा वो क्या है ना इतने दिनों के बाद मैं PKXT में आया था तो मुझे PKXT में फेक बार फिर से यार काफी जादा changes देखने को मिले तो मैं सोचा यार क्या क्या आया है यहाँ पे तो मेरे को houses में तो कुछ दिखाई नहीं दिये लेकिन यहाँ पे armor में आपके जो skate वाले armor थे वो purple gamer armor और yellow gamer armor उसे अब हम gems से खरीद सकते हैं और हमें इसके लिए देने पड़ेंगे total 400 gems तो दोस्तो मैं तो यहाँ पे खरीदने वाला नहीं था उस armor को क्योंकि मेरे पास तो पहले से ही था मैं आज आपको यहाँ पे बताने के लिए आया था वो story कि यार मैंने क्यों छोड़ दिया था PKXT खेलना और मैं यहाँ पे आज वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो आखिर क् तो दोस्तो सबसे पहले तो देख सकते हो काफी सारी नई नई चीज़े आ चुकी थी PKXT में जैसे यह bicycles मतलब मैंने तो कभी देखा ही नहीं था मतलब PKXT में हमारे लिए एक सपना था कि हम car चलाएं आप लोगों ने पहले तो बहुत सारे वीडियो देखेंगे जिसमें कोई या तो car चला रहा है या तो कुछ और चला रहा है लेकिन PKXT में ऐसा नहीं था और मैंने भी आपको बताया था कि car तो आने वाला है ही नहीं PKXT में लेकिन दोस्तो यह जादू कैसे हुआ और यहाँ पे हमें कैसे देखने को मिला skates वो तो हमें बाद में पता चलेगा लेकिन चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि मैं आखिर PKXT से चला क्यों गया था तो दोस्तों आप लोगों को शायद पता ना हो तो मैं और भी बहुत सारे YouTube चैनल के लिए वीडियो एडिट करता हूँ तो मैं अधर अपने टाइम को जो है वो जादा दे दे रहा था एंड मैं PKXT के वीडियो बना नहीं पा रहा था क्योंकि यार मेरे को टाइम से कुछ पता ही नहीं चल रहा था कि इवेंट कब आते हैं एंड कब चले जाते हैं लेकिन आई हो बहुत सारे ऐसे इंडियन क्रियेटर्स हैं PKXT में जिनके वीडियो आप लोग देखते ही होंगे एंड दोस्तो मेरे पास अभी भी काफी जादा टाइम नहीं है लेकिन मेरे पास इतना टाइम है कि मैं PKXT के वीडियो को बना सकूँ मतलब मैं डेली वीडियो तो नहीं अपलोड कर पाऊंगा लेकिन हां मैं आप लोगों के लिए वीडियो बीच बीच में लाता रहूंगा तो यार सस्क्राइब करके और जो बैल नोटिफिकेशन है ना उसको अन करें ला ताकि आप लोगों को पता चलते रहे कि यार इमोटल अभी भी जिन्दा है और वीडियो अपलोड कर रहा है तो दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं PKXT के बारे में क्योंकि यार मैंने तो बहु सारी बाइक्स यहाँ पे हमें बाइक स्टोर पे देखने को मिल जा रही है और अभी तक मैंने इसे बाई ही नहीं किया था वो तो अच्छा हुआ कि मैं काफी अच्छे टाइम पे आ गया अब मैं इनने बाई कर सकता हूं और दोस्तों PKXT के यह सबसे अच्छी बात मुझे लग रही है कि वो जैम्स को छोड़ कर यहाँ पे गोल्ड में भी हमें काफी सारी चीज़े दे रहा है और देखो यहाँ पे मैंने सारा कुछ ले लिया एं दोस्तों मैंने बाईक को ट्राइ किया और आप विश्वास नहीं करोगे मेरे को पहली बायार काफी जादा इस टी में हमें थोड़े और मज़े आने लगे हैं मतलब अब हम Corns भी कर सकते हैं और रिश भी लगा सकते हैं दोस्तों तो चलो वैयर करते को अन買ने तो कभी नहीं ट्राइ किया तो चलो यार देखते हैं ये दोस्तोंе लिए जैसे की आप लोग देख सकते हो मैंने यहां से वीडियो आने वाली है वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों हमारे पीक एक्षटी के जो इंडियन क्रियेटर्स हैं वो काफी जादा ग्रोग कर रहे हैं एंड अभी बहुत सारे ऐसे इंडियन क्रियेटर हो चुके हैं पीक एक्षटी में जिनकी वीडियो आप देख सकते हो तो मैं उन्हीं इंडियन क्रियेटर से आपको मिलवाने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो में और हम सब मिलके करने वाले हैं एक रेस तो दोस्तों रेडी हो जाओ हमारे नेक्स्ट वीडियो के लिए क्योंकि उसमें आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे हमारे इंडिया के ऐसे दोस्त जो PKXT खेलते हैं और जो क्रियेटर हैं दोस्तों तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में बाई बाई